मध्य प्रदेश विधानसभा के चुनाव का समय जितना नजदीक आता जा रहा है, उतनी राजनीतिक गलियारों में गहमा गहमी बढ़ती जा रही है। चाहे भारतीय जनता पार्टी हो, कांग्रेस हो या नवनिर्वाचित पार्टी स्पार्क्स हो, सभी ने अपने चुनाव प्रचार के अभियान तेज कर दिए हैं। सभी दल चाहते हैं कि विधानसभा की सीटों पर हमारा बहुमत आए और हमारे प्रत्याशी मंदसौर से विधानसभा के विजय रथ पर सवार हों। सभी अपने स्तर पर अपने लिए वोट बटोरने के लिए दौरे, सभाएं और गांव-गांव जाकर अपने प्रचार प्रसार में कोई कमी नहीं छोड़ रहे हैं। सभी दलों के कार्यकर्ता अपने अपने स्तर पर अपने दल के लिए वोट की जुगाड़ में जुटे हुए हैं। सभी दलों की मंदसौर में स्टार प्रचारकों की सभाएं होना है। भारतीय जनता पार्टी से 23 नवंबर को मंदसौर में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की सभा तय हो गई है। मंदसौर विधानसभा के लिए ये बहुत ही महत्वपूर्ण है और यहाँ सभा भारतीय जनता पार्टी के लिए ट्रम्प कार्ड भी कही जा रही है, क्योंकि मंदसौर में किसानों की नाराजगी और व्यापारियों की नाराजगी ज्यादा बनी हुई है, क्योंकि कांग्रेस बार बार अपनी सभाओं में किसानों पर ज्यादा ध्यान दे रही है और किसानों आंदोलन में किसानों के ऊपर हुए दर्द को बार बार याद दिलाकर अपने वोट बैंक को मजबूत करने का प्रयास कर रही है और मध्य प्रदेश सरकार की आलोचना कर रही है। वहीं भारतीय जनता पार्टी से राज्यसभा सांसद प्रभात झा मंदसौर के चुनाव के पहले प्रवास पर आए हैं, जिन्होंने पार्टी पदाधिकारी, कार्यकर्ता और ऐसे कार्यकर्ता जो टिकट वितरण से नाराज हैं, उनकी नाराजगी को दूर करने के लिए और पार्टी के उम्मीदवार को प्रचंड बहुमत से विजय मिले इसके लिए और 23 नवंबर को प्रधानमंत्री की सभा की तैयारी के संबंध में चर्चा की और प्रधानमंत्री जी की सभा को सफल बनाने के लिए सभी विधायक, जिला अध्यक्ष, पार्टी पदाधिकारी, मंडल अध्यक्ष, विधानसभा उम्मीदवारों और कार्यकर्ताओं का मार्गदर्शन किया।
ने लगा लिया था आरएसएस पर बैन, लेकिन जनता की शाखा का नाम है राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ, और उस पर जो प्रतिबंध लगाता है वो मुंह की खाता है। और आज प्रतिबंध जब जब लगा है, संघ का कार्य बढ़ता गया है। जय हिंद, thank you. निश्चित तौर पर राजनीतिक दल है, चुनौती, हम चुनौती मानकर ही लड़ते हैं, लेकिन जिस तरह से 2003 में, 8 में, 13 में उनको पानी पिलाया जनता ने, हमने नहीं पिलाया। जनता फिर से 2018 में पानी पिलाएगी और विकास के मुद्दे पर चुनाव लड़ा जाएगा।
किस तरह से प्रधानमंत्री का दौरा प्रस्तावित है, कब रहेगा? और
प्रधानमंत्री जी 23 तारीख को मंदसौर की धरती पर आ रहे हैं।
आइडिया
सौभाग्य यह है कि पिछले 2013 में भी 2013 में 23 नवंबर को ही आए थे, और ये सौभाग्य है मंदसौर का कि 23 नवंबर को फिर से आ रहे हैं। उनका समय
पीछे थोड़ा।
एक्चुअल तो वो आ जाएंगे यहाँ पर, लेकिन हमने सारे जनता को बुलाने का आग्रह किया 10:30 से 12 के बीच में, और यहां से वो निकल जाएंगे। ऐतिहासिक आम सभा की तैयारी के लिए मैं यहां पर आया हूं। आपने देखा सारे विधायक, सारे जिलाध्यक्ष, सारे पदाधिकारी, सारे मंडल अध्यक्ष मौजूद थे। इसी तरह की तैयारी होगी।